हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सबों का EV Enthusiasts में। आज हम बात करने वाले हैं Tata Punch EV का। तो क्या क्या इसमें मिलता है, कितना बूट स्पेस है, फ्रंट में कितनी स्टोरेज है, कितनी ये चलती है और साथ ही साथ फीचर्स क्या क्या मिलते हैं, इसमें हम इन सारी बातों को कवर करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा, क्योंकि वीडियो जब भी अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इसमें ऐसे फीचर्स मिलेंगे कि नए आपको टियागो ईवी में देखे होंगे, नए आपने टिया टिगोर ईवी में देखे होंगे। बहुत सारे फीचर्स आपको इस गाड़ी में देखने को मिलने वाली है। तो शुरुआत करते हैं फ्रंट से। Punch EV में कुछ अलग से फीचर्स आपको मिलेंगे। तो आप देख सकते हैं बड़ी सी लंबी सी एलईडी डीआरएल आपको मिलेगी। सामने में एक बड़ा सा लोगो दिया है और ठीक उसी के नीचे चार्जिंग कोड भी दिया है और ये इलेक्ट्रॉनिकली खुल भी जाता है। उसी के नीचे देता है कैमरा जो कि 360 डिग्री मूव करता है और पेट्रोल गाड़ी के मुकाबले इसका फ्रंट बम्पर चेंज हो चुका है। हेडलाइट भी आपको सफारी और हरियर वाली मिलने वाली है। अब साइड की तरफ चलते हैं तो साइड में क्या है, एलॉय व्हील का जो डिज़ाइन है टोटली चेंज हो गया है और जो ग्राउंड क्लियरेंस है पेट्रोल वाली पंच से थोड़ी सी ज़्यादा, थोड़ी सी का मतलब पेट्रोल पंच में 187 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिलेगी और Punch EV में आपको 190 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिलने वाली है। टायर साइज की बात करें तो टायर साइज 195 बाई 60 मिलने वाली है। अगर एलॉय व्हील की बात करें तो alloy wheel are sixty by sixteen के एलॉय व्हील लगे हुए हैं। और इसमें आपको ये पैटर्न देखने को मिला होगा पेट्रोल पंच में भी, लेकिन Punch EV में प्लास्टिक का इस्तेमाल नहीं किया गया है एलॉय व्हील में। लुकिंग ग्लास के पास 360 डिग्री का कैमरा मिलेगा और एक नई चीज़ रियर डिस्क ब्रेक जो आपको मीडियम रेंज में नहीं मिलने वाला है। आइए अब पीछे की तरफ चलते हैं। पीछे क्या नया है, पीछे का जो शेप है पंच पेट्रोल की तरह है। ये जो पैनल वगैरह है पंच पेट्रोल की ही यूज की गई है। हालांकि प्लेटफॉर्म बिल्कुल अलग है जो मैंने पिछले वीडियो में बताया है। बात करें बूट स्पेस की तो बूट स्पेस आपको पेट्रोल से थोड़ी सी बड़ी है। अब आते हैं आगे तो आपको दिखाते हैं आगे में भी आपको कुछ हल्के फुल्के सामान रखने की जगह दी गई है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो के लिए इतना ही और मोटर बैटरी के लिए मैंने अलग से वीडियो दे दिए हैं जो आप जाकर देख सकते हैं। Thank you, धन्यवाद, बाय बाय।